नमस्कार स्वागत है आपका उत्रखंड की खबरों में मैं हूँ आपके साथ सुमन पाल विधान सभा चुनाओ 2022 के लिए लंबे इंतजार के बाद ही कॉंग्रेस ने शनिवार देर रात तिरपन उमिदवारों की लिस्ट जारी कर दी है उत्रखंड के ही मुखी मंदरी पुष्कर सिंग धामी के खिलाफ खटीमा विधान सभा सीट से ही आपको बता दे कि कॉंग्रेस नहीं भूवन चंद्र कापडी को ही उमिदवार बनाया है और नेता पर्तिपक्ष की जमेदारी सम्हाल रहे पृतम सिंग पर एक पर फिर भरोसा जताते हुए कॉंग्रेस ने उन्हें चकराता विधान सभा सीट से उमिदवार बनाया है कॉंग्रेस पर देश अधियक्ष गडेश गोदियाल श्री नगर विधान सभा सीट से चुनाव लड़ेंगे और आपको बता दे कि भाजपा ने दो दिन पूर्व ही उन्चास परतियाशों की ही लिस्ट जारी कर दी थी और तभी से ही कॉंग्रेस उमिदवारों के नामों लिस्ट कब जारी करती है और कॉंग्रेस ने भी शुकरवार को 55 सीटों के लिए ही उमिदवारों के नाम ते कर दिये वहीं सूत्रों के अनुसार फिलहाल राम नगर लाल कुवां हल्द और काला धूंगी लैंस डोन और चोबट खाल और डोई वाला और दहरा दोन कैंट सम मौझूदगी में ही केंद्रे चुनाव समीती की बैठक में विवाद वाली 15 सीटों पर सहमती बन गई देश भर में सबसे पुरानी पाटी कॉंग्रेस के पतन और राज में ही कम हो रहे जनाद देश को ही लेकर उत्राखन के पूर्व मुख्य मतरी हरीश रावत ने खुल कर बात की है उन्होंने कहा कि कभी बल्ले बाज भी आउट ओफ फॉर्म में ही चले जाते हैं उन्होंने देश की जनता को ही आश्वस्त करते हुए कहा कि देश भर में ही कॉंग्रेस की भी फॉर्म जो है वो थोड़ी कम हो गई है इसे हम फिर से ही हासल कर अपने फॉर्म में आज जाए और सभी नहीं हरीश रावत को राम नगर से चुनाव लड़ने की मांग की है और नगर पालिका की ही चेर्मैन और कॉंग्रस के परदेश महामंत्री का भी विरोध किया है ब्लॉक में ही बीडिसी सदसे परधान और यूद कॉंग्रस से जुड़े कारेकरताओं की बैठक हुई यूद कॉंग्रस के अधियक्ष गोपाल अधिकारी ने बताया कि राम नगर से ही मुख्य मंत्री हरीश रावत को आला कामान को टिकट देना चाहिए कॉंग्रस के परधेश कारेकारी अधियक्ष रणजीत सिंग रावत ने टिकट देने की मांग को लेकर ही गुरुवार को पालिका के चियर्मेन हाजि मुहमत अकरम को परधेश कॉंग्रस महमंत्री किशोरी लाल ने प्रस्वार तकी है और इसके साथ ही आपको बता देगी जिसमें रणजीत को ही टिकट ना देने पर निर्दलिय चुनाव लड़ने की बात कही गई और जो गलत है कहा दोनों का ही पुर्जोर विरोध किया जाएगा वही पूर्व सबाद सद शिल्प पेंद्र बंसर ने बताया कि पूर्व मुखे मंत्री के चुनाव लड़ने से ही राम नगर की तस्वीर बदल जाएगे लंबे इंतजार के बाद कॉंग्रस नहीं उत्राखंड विधान सबाद चुनाव के लिए अपने तिरपन परतियाश्यू की सूची जारी कर दी राजयों में 8 जनवरी को ही चुनाव कारेकरम घोशित होने के 14 दिन की लंबी जहद के बाद से ही कॉंग्रस पार्टी शरीवार देराथ सूची जारी कर पाई और जबकि इससे पूर्व सत्ताधारी दल भाजपा 20 जनवरी को ही 49 परतियाश्यों के ही पहली सूची जारी कर चुकी है शनिवार को नई दिली में मौजूद कॉंग्रेस के ही 15 गुर्दवारा रका बंजग रोड पर ही में बने बार रूम में ही पार्टी महासचीव मुकल वासनिक की और से ही कॉंग्रेस परतियाश्यों के सूची जारी की गई और नई दिली में शनिवार रात करीब 11 बच के 40 मिनट पर ही पार्टी महासचीव मुकल वासनिक की और से ही परतियाश्यों के नामों की घोशन की गई और घोशित सूची में ही पार्टी के सभी 9 सेटिंग्स विधाई को और जगह दी गई है और खडीमा सीट पर ही मुख्यमंत्री पुशकर सिंग धामी के खिला चकराता पूर्व विधान संभाध्यक्ष गोविंद सिंग कुझवाल को ही जागेश्वन पूर्व कैबिनेट मंत्री येशपाल आरे को ही बाजपर तो उनके पुत्र सजीवारे को ही नानिताल से परतियाश्य बनाए गया है और इसके अलावा पाटी की दिगज नेता रह ही दिवगत इंद्रा हदेश के ही पुत्र सुमित हदेश को ही हल्दवानी से ही परतियाश्य बनाए गया है